Welcome to sports Yaari और आज बात करेंगे हम rohit sharma की, और उनके लिए शायद एक कहावत बिल्कुल फिट बैठती है जो कि है देर आए दुरुस्त आए। ठीक ऐसे ही कुछ हुआ था उनके लिमिटेड ओवर्स फॉर्मेट के करियर में, यानी कि वनडे करियर में, और सिमिलरली अब हमने देखा है टेस्ट करियर में भी। लेकिन जैसे कि हमने कहा कि भाई देर आए दुरुस्त आए, और क्या कमाल के तरीके से आई है। पीछे आप तस्वीर देख सकते हैं, ओवल टेस्ट में अपना फर्स्ट ओवरसीज हंड्रेड वो लगाते हैं, एक लंबा इंतजार खत्म करते हैं। टेस्ट रैंकिंग्स में उससे पहले ही आपको पता है कि भाई अपनी बेस्ट पोजीशन पर नंबर पांच पर वो आए थे। तो इस वीडियो में हम rohit sharma के पूरे करियर की बात करेंगे और कैसे चीजें उनके लिए बदल गई। अब इसमें आपको ये भी बताएंगे कि भाई एंटीगा टू oval रोहित 2.0 ये पूरा क्या कनेक्शन है, कैसे KL Rahul और rohit sharma की जो अभी हिट जोड़ी बनी हुई है, एक वक्त पर क्या ये मसला था कि भैया या तो KL Rahul या rohit sharma, उनमें से एक साथ ये दोनों का संगम नहीं हो पा रहा था। और इस पूरी कहानी में Hanuma Vihari का क्या पेच है, विराट और टीम मैनेजमेंट पर कैसे सवाल उठे थे, और उसके बाद कैसे विराट और टीम मैनेजमेंट और स्पेशली रवि शास्त्री जिन्होंने ये कह दिया था कि भाई एज को-, एज कोच मैं अपना टेन्योर को फेलियर मानूंगा अगर rohit sharma जो है बतौर टेस्ट ओपनर अपने आप को स्टैब्लिश नहीं कर पाते, कामयाब नहीं कर पाते। तो सबसे पहले आज से शुरू करते हैं, और आज जब हम बात करें तो आज हम rohit sharma के इस नॉक की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ओवल में उनके जबरदस्त शतक की वजह से भारत की टीम, अ, जीती है और टेस्ट सीरीज में पकड़ बनाई है और इस स्थिति पर आ गए कि वहां से अब टेस्ट सीरीज गवाओगे नहीं। हालांकि जो परफॉर्मेंस है, उम्मीद यह है कि भाई rohit sharma जो अपना दौरा है उसे और ही और भी ज्यादा जो है एम्फेटिक स्टाइल में उसमें खत्म करेंगे। एक और शतक वहां पर आ जाए तो जिसे कहते हैं कि सोने पे सुहागा वाली बात हो जाएगी। सबसे पहले दिखाते हैं rohit sharma ने जीत के बाद क्या ट्वीट किया, फिर इस कहानी को वहां पर लेकर जाएंगे जहां पर यह लगा कि rohit sharma का जो है टेस्ट करियर शायद खत्म सा भी हो गया है। ये आप देख सकते हैं अपने सामने तस्वीर जहां पर उन्होंने लिखा था what a test match, great, great effort from boys to pull it off, और जबरदस्त परफॉर्मेंस रही थी। हालांकि रोहित फील्ड पर मौजूद नहीं थे और वो क्योंकि उनके थोड़ा सा इंजरी का मसला चल रहा था, और उन्होंने यही बताया कि जी अभी थोड़ा सा बेहतर मैं महसूस कर रहा हूं, लेकिन मुझे ये असेस करना है। ये तस्वीरें देख सकते हैं आप, जबरदस्त जीत की तस्वीरें हैं। और अब आते हैं भाई rohit sharma और उनका जो करियर है किस तरीके से रहा है। टेस्ट करियर की भी शुरुआत उनकी बहुत जबरदस्त हुई थी, डेब्यू पर ही सौ हुआ था, back to back test matches में सौ, अपने आप में नए कीर्तिमान बनाए थे। लेकिन उसके बाद धीरे-धीरे जो है गेम और धीरे-धीरे जो कहेंगे उनका करियर जो है पटरी से इधर-उधर होता चला गया है। सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर ये आंकड़े दिखाते हैं और कैसे रोहित 2.0 की बात हम आज क्यों कर रहे हैं। अब आप देखेंगे एक तरफ उनके नंबर से मिडिल ऑर्डर में, जहां पर वो तीन से लेकर नंबर छह तक बल्लेबाजी करते हैं टेस्ट क्रिकेट में। सत्ताईस मैचेस वो खेलते हैं, सैंतालीस इनिंग्स, पंद्रह सौ पिचासी रन। उनका बेस्ट स्कोर तब तक था एक सौ सतहत्तर रन का, जो कि उनकी जो पहले ही जो शुरुआती दौर में उनके करियर किया गया था। एवरेज तब थी सिर्फ उनचालीस दशमलव छह दो। स्ट्राइक रेट आप देख सकते हैं, उतना बड़ा पैमाना है, उतना बड़ा फर्क कोई टेस्ट क्रिकेट में नहीं होगा। लेकिन हंड्रेड और फिफ्टीज आप देखें तो तीन शतक, दस अर्धशतक, तीनों के तीनों शतक जो है उनके घर पर आए थे, जिनमें से दो वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट उनकी जो पहली सीरीज थी उसी में आ गए थे।
जो सचिन तेंदुलकर के जो है करियर की आखिरी सीरीज थी, फिर आखिरी मैच भी बना वहां पर। अब देखिए as an opener Rohit 2.0 कहां से शुरू होता है। 16 मैचेस, 27 इनिंग्स, चौदह सौ बासठ रन, 212 का बेस्ट उनका, यानी कि दोहरा शतक भी लगा दिया है। एवरेज आप देखेंगे 58.48। Herbert Sutcliffe greatest ever test opener in terms of अगर हम बैटिंग एवरेज देखेंगे, जैक हॉब्स के साथ उनका लेजेंडरी प्लेयर, इंग्लिश लेजेंड, सिर्फ इकलौते वो ऐसे ओपनर से अगर आप 20 इनिंग्स का पैमाना लेंगे जो उनसे बेटर एवरेज करते हैं एज एन ओपनर, अट्ठावन दशमलव चार आठ रोहित है, Herbert Sutcliffe the great Herbert Sutcliffe की एवरेज है 60 की। तो ये अपने आप में एक स्टेटमेंट है। और क्यों हम बात करते हैं भाई आज की तारीख में आपको अगर वर्ल्ड इलेवन बनानी हो और rohit sharma को एज एन ओपनर आप रखोगे ही रखोगे। और उसके अलावा आप देख सकते हो 5 शतक, 4 अर्धशतक, पांचवां जो आखिरी शतक है, शतक से लेकर शतक तक बात करें क्योंकि टेस्ट करियर की शुरुआत शतक से हुई थी और आज हम बात कर रहे हैं तो वहां पर भी एक शतक आया है। पांचवां शतक ओवरसीज शतक आया है और वो शतक आया है ओवल में भारत की जीत में, जब भारत 99 रन पीछे था, एक सॉलिड प्लेटफॉर्म की जरूरत थी और वहां से KL Rahul के साथ उन्होंने साझेदारी लगाई। अब जो अगली तस्वीर आप देखेंगे, अब मैं आपको बताऊंगा एंटीगा से वो सफर कैसे शुरू होता है, साथ साथ KL Rahul का क्या रोल है इसमें, Hanuma Vihari का क्या रोल है, और जो मैं बात कर रहा था टीम मैनेजमेंट विराट कोहली को लेकर। एक तस्वीर आपके सामने जो अभी अभी आई है, 176 रन साउथ अफ्रीका के साथ वाइजैग में, तारीख है 2 अक्टूबर 2019। इसके बाद अगर आप ठीक इस सीरीज से पहले अगर जाएं तो आपको सीरीज याद आएगी वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट भारत का जो डब्ल्यूटीसी साइकिल का वो हिस्सा था। वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट सीरीज, पहला मुकाबला एंटीगा में, दूसरा मुकाबला जमैका में। उस सीरीज में बड़ी चर्चा जोरों पर थी कि भाई rohit sharma को खिलाओ ही खिलाओ, पर मिडिल ऑर्डर में। उस टाइम तक ओपनिंग को लेकर कोई उनको सोच नहीं रहा था, किसी उसी तरीके की अप्रोच नहीं थी और मिडिल ऑर्डर में चर्चा हो रही थी Hanuma Vihari के नाम पर। इसलिए मैंने बोला कि Hanuma Vihari इसमें एक कड़ी, एक कड़ी KL Rahul है जिनसे लगातार ओपन करवाया जा रहा था, पर उस वक्त पर उनकी परफॉर्मेंसेज वैसी नहीं आ रही थी। rohit sharma उस वक्त भी उस टेस्ट सीरीज का हिस्सा नहीं बनते हैं, विराट कोहली और टीम मैनेजमेंट कॉल लेती है, Hanuma Vihari को खिलाया जाता है। पहले टेस्ट मैच में Hanuma Vihari 93 रन करते हैं, दूसरे टेस्ट मैच में उनका भी जो है मेडन 100 आता है और वो man of the player of the match कह लें या मैन ऑफ द मैच कह लें, वो भी बनते हैं उस सीरीज में। और rohit sharma उस स्क्वाड का जो हिस्सा तो थे लेकिन उस जो प्लेइंग 11 है उसमें नहीं आ पाते हैं। अब भैया जो अगली सीरीज आती है, अब जो आंकड़े आपके सामने आएंगे, तो अगली सीरीज थी घर पर साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट, जैसे हमने आपको दिखाई है जो तस्वीर आपके सामने अभी अभी हमने दिखाई थी, 176 रन साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट जो आए हैं, वहां पर KL Rahul चले गए बाहर जी, rohit sharma as an opener उतरते हैं। एज एन ओपनर पहली ही पारी में शतक, 2 अक्टूबर 2019 आपको याद होगा साउथ अफ्रीका के साथ सीरीज थी। दूसरा जो आपके साथ अगला स्कोर देखेंगे, एक ही टेस्ट मैच की दोनों पारियों में एज एन ओपनर डेब्यू पर शतक जड़ने वाले वो पहले खिलाड़ी बने। इसी दौरान उन्होंने एक टेस्ट मैच में सबसे ज्यादा छक्के जड़ने का रिकॉर्ड बनाया और उन्होंने छक्के कितने जड़े थे, 13 छक्के उस मैच में। वाइजैग के स्कोर से साउथ अफ्रीका के। फिर आप अगले टेस्ट मैच में देखेंगे पुणे में देख सकते हैं आप 14 रन की स्कोर आई, रांची में 212 जो कि उनका करियर बेस्ट है। फिर अगेंस्ट जो बांग्लादेश आप देख रहे हैं इंदौर में 6 रन आए, कोलकाता में जो आए 21 रन उनके, वो वही टेस्ट मैच है जहां पर विराट कोहली का आखिरी शतक आया है। फिर यहां से जी।
सबने बोला कि अब देखते हैं विराट सॉरी rohit sharma ने घर पर तो अच्छी परफॉर्मेंसेस कर दी हैं और हालांकि यहां पर भी चैलेंजिंग कंडीशंस थी जहां पर हमने बोला कि साउथ अफ्रीका का पेस अटैक भी अच्छा था, शुरुआत में टेस्टिंग जो पीरियड है उन्होंने वो भी ओवरकम किया और जब उन्होंने पहली बार ओपन किया तब उस वक्त क्या बोला था, वो एक बड़ी खास बात। उन्होंने बोला था कि ये सोच लगभग एक दो साल से चल रही थी, मुझे मैसेज कन्वे कर दिया गया था कि मैं किसी स्टेज पर ओपन करूंगा और मैं इसके लिए क्या कर रहा था, भले ही मैं ग्यारह में नहीं होता था लेकिन मैं नई बॉल के अगेंस्ट प्रैक्टिस करता था। और देखिए rohit sharma को इसमें आपको क्रेडिट देना होगा, वनडेज में भी उनको करियर बचाने का आखिरी मौका था कि भाई वो आपको ओपनिंग दे रहे हैं, वो जब फुल टाइम ओपनर आपने देखा उनको, वो आपने चैंपियंस ट्रॉफी से देखा, आखिरी मौका था करियर एक तरीके से बचाने का, जगह बचाने की। उसके बाद आप सभी को पता है rohit sharma का करियर और ग्राफ उनका कितनी तेजी से ऊपर गया है कि आज आप वनडे क्रिकेट में one of the greatest openers में उनकी गिनती करते हो। और साथ साथ फिर जब टेस्ट क्रिकेट में भी वही सिचुएशन आई, उन्होंने वहां पर कहा कि भाई मुझे दो साल पहले से ये चर्चा चल रही थी और मुझे बता दिया गया था और मैं तैयारी हमेशा करता था, मैं भले ही टीम का हिस्सा नहीं था, ग्यारह में नहीं होता था, लेकिन मैं उस नई बॉल के अगेंस्ट प्रैक्टिस करता रहता था, ओपनिंग में समझता था कि भाई कैसे मुझे अप्रोच करना होगा। और उसके बाद आप देख ही रहे हैं कि जो मैंने उनके आंकड़े बताए हैं, इसी तस्वीर पर अगर वापस जाएं और आगे उनके जो स्कोर्स हैं वो हम देखें कि कैसे उनके लिए चैलेंज क्या था। अब अब था जी चैलेंज था जन, जनवरी दो हज़ार इक्कीस ओवरसीज टूर की। घर में तो rohit sharma ने साबित कर दिया, अब लेकिन काफी लोग कहते हैं जी मूविंग बॉल के अगेंस्ट उनको दिक्कत होगी, ऑस्ट्रेलिया में थोड़े से टेस्ट होंगे। सिडनी टेस्ट में आप देख सकते हैं उनकी स्कोर रही छब्बीस बावन, ब्रिस्बेन में चौवालीस सात, स्टार्ट्स मिली लेकिन कन्वर्ट नहीं कर पाए। फिर उसके बाद घर पर वापस भारत जो है टेस्ट सीरीज खेलता है इंग्लैंड के अगेंस्ट, छह और बारह उनका जो स्कोर आता है चेन्नई में उतना ज्यादा अच्छा नहीं, आपको याद होगा ये टेस्ट मैच भारत हार भी गया था। फिर अगेंस्ट अगेन ये इनिंग्स उनकी घर पर थी एक सौ इकसठ और छब्बीस। अगर इस पर आप बात करें तो ये भी बड़ी तगड़ी इनिंग्स थी क्योंकि जो ट्रैक था वहां पर rohit sharma के अलावा बाकी के बल्लेबाज कोई भी, चाहे भारतीय कैंप से हो या इंग्लिश कैंप से, उस तरीके से खड़ा नहीं हो पाया था। हाँ जरूर वहां पर रविचंद्रन अश्विन की भी जैसे हम बात करते हैं उनकी भी परफॉर्मेंसेज आई थी, लेकिन उस सीरीज में पर्टिकुलरली rohit sharma ने अगेंस्ट द स्पिन भी उन्होंने बताया कि भाई एज ए क्रिकेटर वो कितने मैच्योर हो चुके हैं। बाद में अभिमन्यु ईश्वरन ने बाकी खिलाड़ियों से चर्चा हुई तो उन्होंने बोला कि हमने देखा कि rohit sharma ने कैसे स्वीप शॉट पर काम किया, जिसको बड़ा इफेक्टिवली उन्होंने उस सीरीज में इस्तेमाल भी किया था। अब अगली तस्वीर पर चलते हैं जो इनके आगे के स्कोर्स हैं और वो आपको दिखाते हैं कैसे इनका करियर आगे बढ़ा है। फिर आप देखिए अहमदाबाद जाती है टेस्ट सीरीज, छियासठ रन पच्चीस नॉट आउट, फिर अगेन इंग्लैंड के अगेंस्ट उनचास रन। फिर जी सबके सब बात करते हैं कि ये सब तो हो गया, ऑस्ट्रेलिया भी हमने देख लिया, स्टार्ट्स मिली थी, पर वहां पर ये बात है कि रोहित ने एक तरीके से विकेट अपने फेंके थे अच्छे स्टार्ट्स होने के बावजूद, जो दो पारियां पर्टिकुलरली आपने देखा जहां पर उनको स्टार्ट मिली थी। अब था कि जी इंग्लैंड में क्या rohit sharma के पास वो स्किल सेट है, डब्ल्यूटीसी फाइनल भारत की सबसे बड़ी चुनौती, क्या rohit sharma इंग्लिश कंडीशंस में मूविंग बॉल को टैकल कर सकते हैं? वनडेज में जबरदस्त कर चुके थे वहां पर, उनको पता ही आप सभी को कि वर्ल्ड कप के अंदर पांच सौ अपने आप में इतिहास रचा था। अब आपके आंकड़े जो स्क्रीन पर देखेंगे आप, वहां से जी रोहित 2.0 का जो वाकई आगाज होता है। डब्ल्यूटीसी की अगर बात करें तो चौंतीस तीस स्टार्ट्स मिली, कंफर्टेबल लगे थे क्रीज पे, पर किसी भी इनिंग्स को आगे नहीं बढ़ा पाए और एक पारी में तो थोड़ा जेमिसन के अगेंस्ट उन्होंने लूज शॉट खेल दिया था। लेकिन रोहित का मानना है कि जो साउथहैम्पटन और नॉटिंघम के बीच का गैप है वो उन्होंने इस जो प्रेस कॉन पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन में आकर उनको जो प्लेयर ऑफ द मैच मिला, उन्होंने बोला कि वो मैं मानता हूं गेम चेंजर है, जहां पर मुझे वक्त मिला, मैंने दोबारा असेस किया अपना गेम और उसके बाद इस सीरीज में आप उनके आंकड़े देखिए, आगे जो स्कोर हैं एक बार फिर से स्क्रीन पर आपके हम दिखाते हैं कि किस तरीके से उनके स्कोर्स रहे इस पूरी की पूरी जो टेस्ट सीरीज है। 36 और 12 नॉट आउट, यहां से उनकी जो है शुरुआत होती है। फिर जी लॉर्ड्स में 83, जहां पर मिस कर जाते हैं कि उनका नाम ऑनर्स बोर्ड पर नहीं आता, लेकिन वो कहते हैं यार कि उतना बड़ा मलान मलाल नहीं है उन्हें, ऑनर्स बोर्ड पर कभी भी नाम आ जाएगा। तिरासी, इक्यासी, इक्कीस ये उनका रहता है लॉर्ड्स में स्कोर। लीड्स में 19 और उनसठ, और यहां पर हम जब लीड्स वाला उनसठ है वहां पर हम बात भी कर रहे थे कि थोड़े से अनफॉर्चुनेट रहे जिस तरीके से उनका डिसमिसल भी हुआ, और यहां पर भी थोड़ा बहुत रहा था कि शॉर्ट बॉल के अगेंस्ट लगातार शॉर्टें वो खेल रहे हैं और आउट आ रहे हैं। फिर आप देखते हैं आता है द ओवल, वहां पर ओवल के मैदान में 11 और फिर 127। भले उनका जो है वहां पर ऑनर्स बोर्ड में लॉर्ड्स में नाम नहीं आया, लेकिन ओवल में ऑनर्स बोर्ड में उनका नाम लिखा जा चुका है। और 2 सितंबर ये टेस्ट मैच जिस दिन शुरू हुआ था, 127 रन की इनकी पारी, और उसके बाद उन्होंने जबरदस्त तरीके से अपनी जो है एक तरह से कहते हैं ना, इस टेस्ट मैच से पहले वो पांचवें पायदान पर आगे थे बैटिंग रैंकिंग्स में, विराट कोहली से भी ऊपर गए हैं। टेस्ट में आपके सबसे कामयाब बल्लेबाज आज की तारीख में वो हैं, और उन्होंने अपना एक मिशन जो है वो भी पूरा किया। रवि शास्त्री जो अभी थोड़ा सा कोविड उनको कोविड के चलते बाहर हैं वो, लेकिन अच्छी चीज़ ये थी कि जिस दिन रोहित का शतक आया वो मौजूद थे ग्राउंड में, और उनका वो स्टेटमेंट फिर उस दिन याद आया कि कैसे उन्होंने कहा था कि अगर रोहित अपने आप को स्टैब्लिश नहीं करते, अच्छे टेस्ट ओपनर नहीं बनते, तो मैं अपना जो स्टिंट है उसको फेलियर मानूंगा। वो तालियां बजा रहे थे, पूरा हिंदुस्तान तालियां बजा रहा था, विराट कोहली तालियां बजा रहे थे। और जो रोहित की एक जर्नी थी जहां पर उन्होंने एक वक्त पर एक इंटरव्यू में कहा भी था कि भाई मेरे पिता के लिए मैटर करते हैं टेस्ट रन, वो ये नहीं पूछते मुझसे भाई दोहरे शतक लगाओ लिमिटेड ओवर्स में, रन की वैल्यू उनको होती थी टेस्ट की। तो ये उनकी बड़ी जबरदस्त हमने दिखाई कैसे उनकी ट्रांसफॉर्मेशन रही है, और इसको और ज्यादा बेहतर करेंगे वो, और ज्यादा आगे ले जाएंगे। अब दिखाते हैं आपको जो अगली स्क्रीन पर आप तस्वीर देखेंगे वो है Rohit love affair with England. ये अगर आप स्क्रीन पर पूरी तस्वीर देखें तो रोहित ने इंग्लैंड में नौ शतक लगा दिए, जो कि ओवरऑल आप देखोगे जॉइंट सेकंड है। सर डॉन ब्रैडमैन नंबर वन पर आते हैं ग्यारह के साथ, उनके साथ जॉइंट सेकंड जो है विव रिचर्ड्स हैं। Most hundreds by an Indian in England, Rahul Dravid का रिकॉर्ड उन्होंने बेटर किया जिनके आठ शतक थे, और नौ शतक जो मैं बता रहा हूं एज अ विजिटिंग ओपनर, वो आपके जो हैं rohit sharma उस लिस्ट में टॉप पर होंगे। Second batter to score hundred in all three formats in England, KL Rahul पहले बल्लेबाज थे जिन्होंने तीनों फॉर्मेट में शतक लगा रखा है इंग्लैंड में, rohit sharma दूसरे बल्लेबाज बने, बट बतौर ओपनर रोहित पहले हैं जिन्होंने तीनों फॉर्मेट में शतक लगाया है। राहुल का क्योंकि जो आपका टी ट्वेंटी शतक था वो वन डाउन पोजीशन पर आया था, और इकलौते विजिटिंग वो बैटर हैं जिन्होंने सात के सात वेन्यूज में इंग्लैंड में जाकर शतक लगाया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स हैं जो रोहित ने अपने इंग्लैंड में जो उनका लव अफेयर है बड़ा तगड़ा, वहीं से जर्नी एक तरीके से देखिए लिमिटेड ओवर फॉर्मेट में परवान जो है उनका सफर वहीं से वो पकड़ा भी था, क्योंकि उन्होंने वहीं से शुरुआत की इस ट्रॉफी में। और आज आपको पता है कि वनडे क्रिकेट में वो कहां पर हैं। टेस्ट क्रिकेट में भी अगर असली तौर पर जो हम कहते हैं कि भाई बोलें कि भाई यहां पर उनका जो सबसे बड़ा इम्तिहान था उसको बड़े जबरदस्त तरीके से उन्होंने पूरा किया है। और जैसे हमने बोला कि अलग अलग इंस्टेंसेस, जैसे हम बोलते हैं KL Rahul उस वक्त पर टीम में ओपनर थे, उनकी जगह जब हटी तो rohit sharma की जगह फिर बनी अगले दौरे पर ही आपने देखा। और आज की तारीख में रोहित और राहुल की जो जोड़ी है एक आपको अश्योरेंस देती है, भरोसा देती है। उस जोड़ी ने ही बड़ा लंबा अरसा था कि उसके बाद शतकीय साझेदारी लगाई है। रोहित ने इस सीरीज में जैसे लगातार उन्होंने यही कहा है कि भाई रन्स मेरे लिए मायने नहीं था, मेरे को था कि रन्स आ जाएंगे, लेकिन मुझे क्या काम करना है, मुझे ज्यादा से ज्यादा गेंदें फेस करनी है। 100 प्लस डिलीवरीज जो कंसिस्टेंटली वो खेल रहे हैं वो भारत को मजबूत स्थिति में पहुंचाता है। और रो-, अ, रोहित और राहुल की जोड़ी लाइकली जिन पर यह दारोमदार भी रहेगा कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारत को वो टाइटल जीता है। और टी ट्वेंटीज में भी रोहित का रिकॉर्ड जैसे हमने बताया कि इकलौते ऐसे ओपनर हैं और इकलौती ऐसी जोड़ी बन सकती है जो तीनों फॉर्मेट में ओपन कर रही हो अपने देश के लिए। तो ये थे रोहित की करियर के कुछ इंटरेस्टिंग, अ, पहलू और किस तरीके से उन्होंने बतौर सलामी बल्लेबाज जो है एक्सेल किया है अपने करियर में। काफी बारी टैग लगाया, टैलेंटेड है, गिफ्टेड है, लेकिन रोहित ने हमेशा कहा कि भाई ठीक है, उन सबके परे एक मेहनत होती है, हार्डवर्क होती है, जिसको रोहित ने एग्जीक्यूट किया है और आज वो इस मुकाम पर पहुंचे कि अगर हम मिनिमम 20 इनिंग्स का सैंपल लें तो बतौर टेस्ट ओपनर अब तो चैलेंजिंग कंडीशंस में भी खेलिए। अगर जैसे हमने बताया कि सेकंड बेस्ट एवरेज उनके आते हैं हर्बर्ट सटक्लिफ के बाद, वो भी अपने आप में एक ग्रेट हैं, लेजेंडरी क्रिकेटर इंग्लैंड के, और उसके बाद rohit sharma का बैटिंग एवरेज आता है। तो ये पूरी की पूरी रिपोर्ट थी, पूरी इन्फॉर्मेशन थी rohit sharma पर। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ और हमें भी फीडबैक दें आपको कैसी लगी। और ऐसी अगर आपको और ज़्यादा कहानियाँ, अ, किस्से कुछ अलग-अलग खिलाड़ियों को चाहिए तो ये भी कॉमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं हमें। तो ये पूरी अपडेट थी। होपफुली जैसे हम बात करें रोहित का जो समय है और ज़्यादा बेहतर हो और मैनचेस्टर में जो हो वहाँ पर आप उनके बल्ले से एक और, अ, शतक देखें, क्योंकि आपको याद होगा मैनचेस्टर में ही पाकिस्तान और भारत का मुकाबला हुआ था जहां पर वर्ल्ड कप में rohit sharma ने जबरदस्त शतक भी लगाया था। तो उम्मीद करते हैं ये जो उनके नंबर्स हैं और लव अफेयर है इंग्लैंड के साथ और ज़्यादा बेहतर हो। और सबसे पहली चीज़ तो अभी इंपॉर्टेंट ये है कि थोड़ा सा इंजरी क्लाउड भी उन पर बना हुआ है, वो हट जाए तुरंत जल्द से जल्द, और हम बात करेंगे भाई rohit sharma मैनचेस्टर में उतरेंगे और टीम इंडिया मजबूती जो उन्होंने दी है वो काबिल तारीफ है। एज एन ओपनर जो चैलेंज था वो ओवरकम कर चुके हैं और होपफुली इनका करियर इसी तरीके से आगे बढ़े। तो बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। इसी तरीके से हम आपके साथ अलग-अलग, अ, जो है खबरें लेकर जुड़ते रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही।